helloy friends मेंना विकास मदान हैं इस वीडियो में हम सीखिएंगे transmission media के बारे में network cables के बारे में transmission media मतलब ऐसा media जिसके तुरू computers network में data बेजते हैं इस video को देखने के बाद आप network में use होने वाली सबी cables के बारे में जान पाएंगे starting से लेके अब तक तो transmission medium में अगर हम देखें तो दो type की mediums होते हैं एक होता है copper medium और एक होता है fiber optic cable copper medium के अंदर आगे दो cables आती है coaxial cable और twisted pair cable fiber optic के अंदर single mode और multi mode अगर हम copper cable की बात करें तो इसका एक type है coaxial cable coaxial cable में फिर दो types आती है thin net cable और thick net cable और twisted pair में दो types आती है shielded twisted pair और unshielded twisted pair shielded twisted pair को हम STP cable के नाम से जानते हैं और unshielded twisted pair को हम UTP cable के नाम से जानते हैं आईए अब हम thin net cable के बार में detail में समझेंगे thin net cable thin net cable network में यूज होने वाली पहले cable थी 95 और 96 के आसपस ये केबल यूज हुआ करते थी 95, 96 मैं येर की बात कर रहा हूँ यानि 1995 और 1996 के आसपस ये केबल यूज होते थी और ये केबल बस टॉपलोजी में यूज होते थी इसका जो स्टेंडर था 10-2 नाम से जाना जाता था यानि इसको बोलते हैं IEEE 10-2 यहाँ पर IEEE एक संस्ता है जो ये सारे केबल के स्टेंडर्ड डिसाइड करते हैं इसमें 10 का मतलब डाटर ट्रांस्मिशन रेट से हैं 10 Mbps और 2 का मतलब मैक्सिम्म सेगमेंट लेंथ है इसका exact 185 मीटर होता है डिस्टन्स जब भी हम कोई केबल पर्चेस करते हैं तो इसमें हम दो चीज में होती है एक होता है स्पीड कितने Mbps यह कितने 1 Gbps की है और दूसरा सेगमेंट लेंथ यानि केबल मैक्सिम डाटर कितना ट्रांस्वर कर सकते हैं विदाउट कटिंग तो जो थिनर्ट केबल थी वो 10 Mbps की डाटर ट्रांस्वर कर सकते थे इसके थूँ और 185 मीटर इसकी लेंड थी इसमें बेस्बेंट सिंगनों के थूँ डाटर ट्रांस्वर होता था एक होता ब्राडबर्ड एक होता है बेस्बेंट means multiple frequencies होती है और बेस्बेंट में single frequency के तुरु data तनास्वर होता है इसमें जो connector used होते थे उसे बि एन सी T-type connector बोलते है यहां पे बि एन सी का मतलब barrel net connector है और एक मतलब network interface card यह जो आप connector देख रहे हैं यह अगर आप देखें तो यह T-shape का है इसलिए इसको बोलते हैं BNC T-type connector और यह Terminator है Terminator यूज होता था Bus Topology में बोथ end पे अगर आप Bus Topology के बारे में जारना चाहते हैं तो आप Bus Topology की मेरी वीडियो देख सकते हैं उसमें Terminator के बारे में detail में समझाया गया है और यह केबल होती थी यह बिल्कुत वैसी केबल है जैसे Cable TV में इस होती है Coaxial Cable इसको हम बोलते है Actual में Cable TV में जो Cable इस होती है यह Coaxial Cable का ही टाइप है इसका यह Outer Case है और इसको हम Copper Mesh बोलते है जो Grounding के लिए इस होती है और External Interface से बचाने के लिए और यह Plastic Insulator है और यह Main Data Cable है Copper Wire है जिसके तूँ Data Tasker होता है जो आप Plastic Insulator देख रहे है इसका यूज होता है कि Copper Mesh और Copper Wire दोनों आपस में Connect ना हो Thick Nut Cable Thick Nut Cable को Actual Cable का दूसरा टाइप था First Type जो हमने डिस्कस किया था वह था Thin Nut Cable Actual में Thin का मतलब होता है पतला केबल इसी प्रकार से थी Thin Cable थोड़ी पतली होती थी और Thick Nut Cable थोड़ी मोटी होती थी तो जो Thick Nut Cable है IEEE 10 Base 5 Standard के नाम से जानी जाती थी इसके अंदर 10 का मतलब 10 Mbps है जो की Data Transmission Rate है 10 Mbps यानि 10 Megabit Per Second और Base का मतलब Baseband Signal जिससे मैंने बताया था दो टाइप के Signaling होती है एक होती है Baseband एक होती है Broadband तो Baseband मतलब Single Frequency के तुरटा जाएगा और Broadband होता है Multiple Frequencies जो इसका Distance है वो होता है 500 Mbps जिसको हम Segment Length के नाम से जानते है इसका जो Use होता था दो Lend को Use करने के लिए जैसे मान ले जी आपके पास दो Building है जिनका Distance 300 Mbps है और आप चाहते हो इन दोनों के बीच में जो Data Transfer हो लेंग के थुरू और यह दोनों आपस में Connect हो तो ऐसे जगह Thicknet Cable Use होते थी और अगर हम यहां पर बात करें तो यहां Thin Cable Use होते थी Lend के अंदर और यहां भी Thin Cable Use होते थी बस Topology तब चला करती थी एक Lend इस Building में होता था और दूसा Lend मानलो इस Building में है दोनों Building को जोड़ने के लिए जो हम Cable Use करते थे वो Thicknet Cable होती थी इसके नगर जो Connector Use होते हैं उसको बोलते है AUI Attachment Unit Interface इस प्रकास से होते थे अभी Thinnet Cable और Thicknet Cable दोना ही माकर में यूज नहीं हो रही है क्योंकि इनकी जो Speed थी वह बहुत कम थी 10 MPS और Comparatively जो Cable Use हो रही है वो है UTP Cable जिसके अंदर 1000 MPS तक का डाटा Transfer हो सकता है Next वीडियो में हम discuss करेंगे UTP Cable के बारे में Thank You अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब करके मेरे और भी वीडियो की information आप अपने email आड़ी में प्लीव कर सकते हैं Thank You